मंगलवार का दिन भगवान हनुमान जी की उपासाना के लिए सर्वोत्तम माना जाता है और इस दिन हनुमान जी के मंदिरों में श्रधालूं की भीड लगी रहती है बजरंग बली को खुश करने के लिए कोई मंत्रों का जाब करता है तो कोई हनुमान चालिसा का पाथ लेकिन क्या आपको पता है कि कुछ काम ऐसे भी होते हैं जो भूल कर भी मंगलवार के दिन नहीं करने चाहिए इससे भगवान हनुमान जी नाराज होते है जोतिशों के अनुसार मंगलवार के दिन भूल कर भी श्रिंगार का सामान नहीं खरीदना चाहिए इससे वैवाहिक संबंधों में दरार आजाती है अगर श्रिंगार का सामान खरीदना है तो सबसे अच्छा दिन होता सोमवार और शुक्रवार इस दिन मेकप का सामान खरीदने से सौभाग्य प्राप्थ होता है मंगलवार को दूद से बनी मिठाईया जैसे बर्फी, रबडी और कलाकंद कभी नहीं खरीदनी चाहिए दूद को चंद्रमा का कारक माना गया है चंद्रमा और मंगल एक दूसरे के धुर विरोधी है इसलिए मंगल के दिन नहीं दूद से बनी चीजों का प्रयोग करना चाहिए और नहीं इन्हें दान करना चाहिए मंगल वार को केवल बेशन की बूंदी से बना हुआ लड़ू खरीदे या घर पर बना कर हनुमान जी को भोग लगाए इस दिन भूल कर भी मास नहीं खरीदना चाहिए और ना ही उसका सेवन करना चाहिए ऐसा करने से व्यक्ति के कुटुम पर विपत्ति आती है इस दिन मचली खरीदने और खाने वाले व्यक्ति का पैसा पानी की तरह बहकर खत्म हो जाता है मंगल वार के दिन भूल कर भी ब्लैक कलर के कपड़े नहीं खरीदने चाहिए इस दिन लाल रंग के वस्त्र पहन्ने मंगल दोश का प्रभाव कम होता है मंगल वार के दिन गाड़ी लोहे का कोई भी सामान नहीं खरीदना चाहिए इस दिन स्टील के बरतन और धारवाली को चीज जैसे नेलकटर, चाकू और कैची इस दिन नहीं खरीदनी चाहिए मंगल वार के दिन ना अखून, बाल कटवाना और दाढ़ी कभी नहीं बनवाना चाहिए मंगल वार के दिन पैसे का लेंदेन भी नहीं करना चाहिए इससे धन की हानी होती है इस दिन घर में हवन नहीं करना चाहिए और ना ही इसकी कोई सामगरी खरीदनी चाहिए झाल झाल